इंडिया लाइज के लोग दक्षिन भारत को अलग करने की धमकी दे रहे हैं एमके पार्टी सनातन को डेंगू मेलेरिया कहकर उसके खात्वे की बात करती है और कॉंग्रेस नकली सीविसेना वाले उनी लोगों को महरात्य मेला कर उनसे रेली करवाते हैं हाई यो बेनों हमारे यहां मराठी में एक कहावत होती है कडू कार ले तुपा तल ले साखरित गोल ले तरीक कडूते कडू यूच क्यानि कडवे करेले को गी में तले या सक्कर में घोले वो फिर भी कडवा का ही कडवा ही रहता है यह कहावत कॉंग्रेस पर सटीक लागू होती है होती है यह नहीं होती है होती है वो सुधर ही नहीं सकते वो कभी नहीं बदल सकते अपनी कर्टूतों के कारां आज कॉंग्रेस पार्टी देश के बीतर जन समर्थन खोच चुकी है इसलिए अब कॉंग्रेस खूल कर बाटों और राजकरों के खेल पर उतर आई है कॉंग्रेस ने अपना जो गोशना पत्र निकाला है उसमें भी मुस्लिम लिग की भाशा लिखी गई है क्या ही आपको मंजूर है यह देश स्विकार करेगा इनके सांसर भारत के एक और विभाजन की बात कर रहे हैं इंडिय अलाइज के लोग दक्षिन भारत को अलग करने की दमकी दे रहे हैं इंडिय अलाइज में सामेल इम के पार्टी सनातन को डेंगू मेलेरिया कहकर उसके खात्वे की बात करती है और कॉंग्रेस नकली सिविसेना वाले उनी लोगों को महरत में लाकर उनसे रेली करवाते हैं अभी दो-तीन दिन पहले ही कॉंग्रेस के राष्टी अब्जेक्शन ने एक और बयान दिया है उन्होंने कहा है कि मोदी देश में जहां जाता है दूसरे राजों में जाकर जाकर के वहां कश्मीर और आर्टिकल 370 की बाते क्यों करता है आप मुझे बताईए कि है कॉंग्रेस की विभाजन कारी सोच हैक नहीं है कश्मीर हमारा हैक नहीं है हमारा सिर्टाज हैक नहीं है क्या कश्मीर के लिए ये भाषा हमें मंजूर है जब स्थर्पति सिवाज इमाराँ ने दिल्ली सल्कनत से मोर्चा लिया था तब उन्होंने क्या ये कहा था कि दिल्ली में जो हो उसे मेरा क्या बात था क्या कभी स्थर्पति सिवाज इमाराँ ने कहा था क्या लोगमाने तिल्ली कभी सोच सकते थे कि पंजाम में जलिया वाला बाग हत्या कान हो तो उसे माराँ सका क्या वास्ता कभी नहीं सोच सकते जब कश्मीर आतन की आग में जुलस रहा था कश्मीरी पंडितों के घर जलाए जा रहे थे तब स्वर्गी ये बाला साथ ठाकरे खुल कर कॉंग्रेस के खिलाप आये थे तब बाला साथ ठाकरे जी ने नहीं सोचा कि कश्मीर में आग लगी है तो उसे मारस्ट वालों का क्या वास्ता मुझे खुछी है कि हमारे एकनाज सिंदे जी और उनकी पार्टी बाला साथ के विचारों को पुरी मजबुती से आगे बढ़ा रही है